एक और कहानी टीवन मोटिवेशनल दवारा गाइज यह कहानी है एक एस लड़की की जिसे सिर्फ ऐसा फलता प्राप्त हो रही थी एक दिन वह लड़की अपनी मा के पास अपनी परेशानियों का बखान करने के लिए गई और वो मा से बोली मा में पर एक समय फेल हो गई हूँ सैली से जगडा हो गया है मन पर सुन ड्रेश जल गई है और वो तो वो अपनी मा से बोली तो उसकी मा ने मुश्कराया और कहा मैं तुमारे लिए केक बनाती हूँ तो केक उस लड़की को काफी परसंद था तो केक बनाने के लिए उरोस ही घर में गई तो उसकी माने मैदा लिया और अपनी बेटी से कहा कि ले बेटी तू मैदा खा ले तो वो लड़की नाराज हो गई माने फिर मुस्पराते हुए कहा मैदा नहीं तो चीनी खा ले तो मा ने फिर कहा मिलकी मेड के डिब्बे का स्वाधी चक ले तो लड़की मा से बोली मा आज आपको क्या हो गया है तो मा ने बड़े ही प्यार से जवाब दिया बिटा केक इन सभी बेस्वाधी चीजों से ही बनता है ये सभी मिलकर एक स्वाधिष्ट केक बनाती है मा ने फिर बिटी को सोभी पर बैठा कर कहा जिंदगी का केक भी इसी पिरकार की बेस्वाधिष्ट घटनाओ से मिलकर बनता है अगर फेल हो गए तो क्या हुआ दोबारा मेनत करो पास हो जाओगे सहीली से जगडा हो गया तो अपने व्यवार बदलो जिससे जगडा ही नहीं हो यदि मानसिक तनाव के कारण ड्रेस जल गई तो सदा ध्यान रखो कि मुन की इस्तिती है हर परिस्तिती में अच्छी हो बिगडे मन से काम भी बिगडेंगे और अच्छे मन से काम करोगे तो आपके सभी काम अच्छे होंगे